कि अधियर इस्टुडेंट्स फायर मैंस्मेटिक्स किस क्लास में आप सबी का स्वागत है तो हमारा जो टोपिक चल रहा था लास्ट जो हमारा वीडियो था वह था आपका बीज़ी पार्ट पस्ट के अंतरगत लेक्शन नमबर सेवन आज आपका लेक्शन नमबर एट जो मैंस्मेटिशन आइलर था उसने स्टेटमेंट दिया था अब आउट जो आपके क्या थे समघाथ यो फलन थे उनके बारे में उसने क्या दिया था एक आपका एक डेपिनेशन देती उसने किस तरीके से कि यदि हमारे पास कि f, y के लिए एक समघाथ फलनो एंधात का ए कि यदि एक्स के लिए मैं इसको ऐसे लिखू कि डेल एक्स प्लस वाई डेल एक्स अपॉन डेल वाई इक्वल टू एंड एफ होता है कि यदि मुझे इस तरीकी के रिजर्ट की यदि कहीं आउशकता होगी तो मैं इसकी जगे सीधा-सीधा क्या लिख सकता हूँ एन उना f लिख सकता हूँ यानि इस पूरे परंगों कि से मटिप्लाइ कर दूँ मैं n से तो पढ़ना मुझे वही प्राफ्त होगा यह किस ने बताया था मैं इस तरीके से कैसे होंगे कि जैसे हमने सबसे पहले इसको प्राफ्त किया था इसी को यदि आप एक बार विद्रेस्ट प्रेंशेट कर दो तो क्या हो जाएगा यह एक्स के लिए दो बार हो जाएगा आपको क्या मिलेगा यह second order का आपको X के लिए differential operator प्राफ्त होगा यहां से तो वो हमारा यहां से मिल जाएगा और यदि फिर मैं इसी का जो उसने statement दिया था उसी का यदि मैं Y के लिए कर दूए एक बार पार प्राफ्त हो जाएगा तो यह सब किसे मिल रहे हैं जो आयला था पर उन पर यह रजट सारे के सारे के होते हैं होते हैं तो आम इनको भी प्रूव करेंगे आपर क्योंकि एक एक रजट को यहां पर प्रूव करेंगे आपर तो सबसे पहले तो हमें स्टेट्मेंट लेना होगा क्योंकि बिना स्टेट्मेंट की कह नहीं सकते हैं कि ऐसे यह सब सारे चीज़े होती है तो प्रूव करने के लिए सबसे पहले हमने स्टेट्मेंट लिए और क्या लिए कि माना अब यहां पर यह चीज़ी मेंशन कर लीगी यह होमोजीनेस फॉंक्शन है वो भी एंट पावर का है आपर तो इसका जो रूप है आप कहीं नहीं कैसा लिख सकते हो जो अमने स्टेंडर फॉर्म इसकी लिए उनमें से कहीं नहीं कोई सारूप हम ले सकते हैं आपर तो क्या ्याया होगा तो जो हमारा έघ अ है क्योंते हैं इसों कैसे लिख सकते हैं या दो एकितिल्याये में और यदी और लिखते तो या levar टो अ प्रजेंट में हम इसको टू वेरीवल की लिए ले ले रहे हैं इस वज़े से हमारे पास यह की पावर एन पॉंट की रहती है और यह की पावर एंगों पॉन सी होंगी है तो हमारा जो रूप है होमोजीनियस फॉंक्शन की वज़े से इन दौनों में किसी एक रूप में उसको मानकर लिख सकते हो यह हो जाएगे हमारी इक्वेशन नमबर फर्स्ट अब यह तो जनरल किसकी बात होगी होमोजीनियस तक यहां पर लेकिन आलने के बताया था आपको क की यदि आपकी जो फलन है वह यदी एन घाट की जो में फ्रूंक्शन हो तो इसमें एक रजल्ट दिया ओंपर ताहां हो समीकर एक के लिए आयलक के कथन से तो आयलक के कथन से क्या मिलेगा यहां पर हमें क्या प्राप्त होगी हो आपर हम इसको लिख पाएंगे कैसे कि एक्स डेल एफ अपॉन डेल एक्स प्लस वाई डेल एफ अपॉन डेल वाई इक्वल टू एन एफ यह किसके help से लिए हमने आयलर की statement की help से लिख लिए कि जब मेरे पास समिकण एक संभाथ पलन है तो उस condition में जो आयलर का जो statement है perfectly fit होता है वाँपर उसके लिए और वह हमने या पर यूज में लिया और उसके basis पर क्या लिख लिए हमने equation number जो हमारी 2 है वो हमें नहीं या पर लिखी याँ ठीक है अब बठते आगे याँ आप अब हमें इन तीनों डो ब्रू करना है याँ अब हमारा इन डो को इन गो अजुगा जो आधा काम अगा यहांपर समीकण 2 के माल्टन से पूरा हो गया अब क्या कर गेए इस अपिछ एक्स के सापिक्ष आंशी का उकलन करते हैं यहां पर समीकर्ण एक का एक्स के सापिक्ष आंशी का उकलन करने पर तो जैसे ही हम इसका आंशी का उकलन करेंगे एक्स के सापिक्ष तो हमें रजल क्या प्राप्त होगा यहां पर करना पड़ेगा क्योंकि दॉनों क्यों पृपस भीत है यहां पर एक्स उपस नीदे नहीं है तो सब्सक्राइब अब यहां से देखिए आप एक्स क्रें हो तो श्कंडिशन में आपको क्या करना पड़ेगा को इसको क्या माग लिया वाई कोंस्टेंट कर लिया ठीक है फिर इस वाले को देखो यहां पर आप पहले इसका वाई के सब्सक्राइब कर चुके हो तो हमारे फलन F में तो X भी विद्धमान था और Y भी विद्धमान था तो इस फलन F का तो X के लिए भी हो सकता है तो जब इसका करेंगे तो यहां से आपको प्राफ होगा यहां से इसका यह बराबर में था यहां पर बराबर में लुणा यहां सकते हो जो भी हमारा फंक्शन है इसको इस तरीके से लिए जो कि हमारा आएगा निके लिए उसको एप देखिए आगे तो हमने जो आदा काम था यहां तक कर लिया अगर यह दिमें इसको और आगे बढ़ानी को सिस्क्रूँ तो जब मैं यहां से देखा कि एक्स डेल टूए फ़ो जाया यहां पर लेकिन जब 30 वाल एका करेंगे यहां से उसका क्यों हो जाएगा जीरो तो अंदर की जो टम्स हमें को एफेक्ट नहीं डलेंगी आपर जो भी हमको भी लेगा वो सिंपल हमें टम्स मिलेंगी आपर तो इसको हम ले यह वाइग डेल टू एक नदर पूर पाउन डेल एक्स डेल वाइग यह वाला राज़ देखो यहां से हमारे पास तो यहां से क्या हो जाएगा हमारे पास मिलेगा इको मैं इसको इधर ले गया सब्सक्राइब यहां सब्सक्राइब को यह था धैस लगा कर लिखनें का यह को हमारे पास सब्सक्राइब करेंगे तो यहां से देखिए दोनों में से क्या को मना सकता है देखिए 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 दूसरे रजल्ट के लिए आपको क्या करना पड़ेगा सिंपल आपका आपकी बार जैसे हमने समीकन्ड दो का X के साफिक चांस की का उपलंग किया है आपकी बार किसके लिए करेंगे इसका Y के साफिक तो वही रजल्ट आपको यहां से प्राफ्त हो जाएगा जो इस तरीके से प्राफ्त होगा तो किसका करना पड़ेगा में जो समीकन्ड नमर हमने दो लिखा है यांपर इसका हमें प्राफ्त होगा यहां तो चलिए समीकन्ड नमर किसके साफिक्ष कीजिए वाई के साफिक्ष कि तो मैंने फिर से लिखा पुने पुने समीकन्ड नमर का Y के साफिक Y के साफिक Aansi काउपलन कर ने पर Aansi काउपलन कर ने पर ठीक है? तो करो समीकन दोख का Y के साफिक तो यहाँ देखो आपके बर Y के साफिक जब करेंगे तो X क्या रहेगा constant तो X को छोड़ दिया इस वाले की करेंगे आपर तो क्या जाएकर डेल 2F अपोन X के साफिक ओर रहा है तो किस के साफिक ओर कर दी हमने Y के साफिक ओर कर दिया यहाँ पर भी Y है यहाँ पर भी Y है तो इससाद इससे करेंगे यू दोट वी से तो जब पहले कोई शोड़ जेते हो तो दूसरे वाले का करोगे का आपको क्या फ्राफ्त होगा है तो जब यहाँ से देखा तो हमें यहाँ पर भी Y है और यहाँ पर भी Y है दोनों जगा उपर भी Y है और किसके साफिक कर रहे हैं यहाँ से देखा पर यहाँ से देखा पर भी Y के साफिक कर रहे हैं तो पहले को मैंने क्या वाले का कॉंस्टेंट और दूसरा हमारे पास फ्राफ्त बचाए हैंपर तो पहले को छोड़ कर यह जी मैं दूसरे को करता हूं तो क्या मिलेगा मुझे डेल 2 F upon डेल Y square अब क्या करना पड़ेगा पहले को आपको करना पड़ेगा दूसरे को छोड़ना पड़ेगा तो पहले का किया तो 1 और दूसरा छोड़ दिया तो क्या प्राफ्त होगा तो क्या प्राफ्त होगा तो इस नरीगे से हमें समीक्रण 2 का य के साफिक्ष आंसी का उपल्म करने पर रजरेट प्राप्ट हुआ है इसको रियरेंज कीजिए आपर तो रियरेंज करेंगे हमारे पास आजयेगा कि यह यह पर दियरेंज करेंगे हैं पूर्म करेंगे इस्कों फोटने प्राप्ट हो गया और यहीत अपर फ्राप्त हो गया वाला पार्ट यहीं चाहिए था था पी वाले प्रत्सक्राइब चले तो तीस्क्राइब करना पड़ेगा तीसरे वाले खेल के लिए सब्सक्राइब ढूंहें क्या है करना पड़ेगा चु कोंड़ी gel किया तो पुमने Um प्राप्त करना चाहते हैं तो दोनों को यदि बैने जोड़ा है यांपर तो क्या प्राप्त होगा मुझे यहां से देखिए यह वाले पार्ट से देखिए किया मिलेगा एकस डेल टुपॉपॉर्ट डेल एकस के लिए यह ने इसे पारी और जुड़ने पर हमें जो 2xy की टम्स मिलने जाए थी वो भी हमें प्राप्त नहीं हो रही है एक बात और हमें x square की टम्स है और यह पर y square की टम्स है यह वो भी हमें प्राप्त नहीं हो रही है तो उनके लिए हमें क्या करना जाए है कि समीकरण 1 को समिकंद आ है उसको तो किसे multiply करना पड़ेगा एक से और यह बी वाला पार्ट है उसको किसे multiply करना पड़ेगा y से तब जाके हमें यह relative मिलेगा यहां पर तो यही काम हमने किया कि पहली बाले को x से multiply किया और दूसरी बाले को किसे multiply किया y से, तो किजे और जोड़े जाए तो पहली बाले को जब हमने फिला किया हमारे पास आगा एक स्कुराइल टु एफ एफ ऑपॉन डैल एक स्कुराइल और ऑर क्या मिलेगा बराबर में आगे जा कि हमें पर N-1 और हो गया यहां से हो गए हमने इसको जोड़ना था तो दूसरी टम्स को इसके साथ साथ ही जोड़ लो ताकि हमें एक लाइन और नहीं लिखने पड़े तो यहां से दूसरे वाले को किसे मिल्टिप्लाइ करें यहां क्या मिलेगा दूसरे वाले को किसे मिल्टिप्लाइ किया था और बी को किसे मिल्टिप्लाइ किया था और बी को किसे मिल्टिप्लाइ तब Y से और दोनों को जोट दिया जोटने के बाद हमारा रजल यह हमें मिला अब देखिए आगे तो यहां से हमारे पास क्या होगा दोनों को जोटने के बाद हमें जो रजल प्राफ्ट होगा वो होगा हमारा X स्क्वाइर डेल 2F अपोन डेल X स्क्वाइर प्लस यह देखो दोनों टर्म्स के हैं सेम हैं अपर तो इनको जोड़ ले पर क्या प्राफ दोगर 2xy डेल 2f अपॉन डेल x डेल y प्लस y स्कॉर डेल 2f अपॉन डेल y स्कॉर और यहां से देखी इसमें से भी n-1 common आ रहा है और यहां से भी n-1 common आ रहा है तो n-1 दोनों में से common ले लिए और क्या लिखा एकस डेल f upon डेल x प्लस y डेल f upon डेल y यह हमें रजल्ट प्राप्त हो गया है आपकर ठीक है क्या मिला में आपकर की n-1 x गुणा डेल f upon डेल x प्लस y डेल f upon डेल y अब ऐसा कहीन कहीन रजल्ट आपने पहले भी देखा है आप एवर इसको थोड़ा पीछे जो आपने लिखा है उसमे एक बाद चेक कीजिए कि कहीन कहीन आपने ऐसा रजल्ट लिखा है और इसकी कुछ ने कुछ वैल्यू होती है तो वो हमारी जो समिकर नमर हमने दो लिखी थी यानि आईलर का जो स्टेट्मेंट था उसके बेसिस पे इसकी वैल्यू कितनी होगी एन एफ होगी तो क्या लिख सकते हैं इसको एन माइनस वन गुणा एन और डॉट एफ एफ हमारा ये था रियरेंज करू तो एन गुणा 10-1 गुणा और ये हमें चाहिएता है या बर तीसरिद्ट के रूप में तो तो जो हमें चाहिए था वो हम है यह पर प्राक्थ हो गया किma एक्सट्या डैल टू-F अपौन डैल x स्कौायर प्लस 2xy Cooking capable देल x स्टेट्मेंट की बेसिस पर हम जो सेकंड ऑटर के जो आंसी का पुलन गुणान के हैं वो समधात फ़लनकर जो यह हो तो उनकी लिए एक तीन प्रकार की विस्स जो रजल्ट है उनकी विप्राप्ती कर सकते हैं यहां पर ठीक है तो इस तरीके से जब हमें कहीं पर यह प्रू उसी परिकेस उसको आंसी को करें व्लम करके उन रजल्ट को प्राप्त करेंगे आंपर ठीक है क्या किया था समीकर दोंका य के साब या अवलेबल है और यहां पर ब्लन तो पहले को छोड़ करना पड़ेगा दूसरे को चोड़ना पड़ेगा तो पहले का किया तो वन और दूसरा छोड़ दिया तो क्या प्राफ्त हो गया तो इस नरीके से हमें करता है अब मुझे क्या मिलेगा &-1-1-2-1-1-1-2-1-2-1-1-2-2-2-2-1-1-2-2-1-1-1-1-2-2-2-2-2-2-1-1-2-2-2-2-1-2-1-2-1-1-2-1-2-2-1-2-2-1-2-1-2-2-2-3-2-2-1-2-2-2-2-2-2-1-1-2-1-2-2-2-1-2-2-2-2-2-2-2-1-2-1-2-2-2-1-2-1-2-2-1-2-1-2 कि यही जो एक आप सब्स על कि उसलिके लिए प्राप्ति होना रहती वाला जो किस्त्रे वाले रज्ड के लिए हमोरे इन दौनो रजड जो हमने थुड़्दे पहले प्राप्त किये थे कौन सा एक तो कर ना पढ़ेगा जोड़ना पढ़ेगा तो पुने किसा ब हुआ यक करन ए वह हर वी को जोड़ने पड़ाओ lizard तो पहले किया किया थे दो एक को एक के साषण सी उतलं किया था एक को वाई कसा पेंजिक किया था तो हमें result इस तरीके से मिले था कि अब की बार हम किया थे? दोनों को जोड़ रहे हैं और जोड़ कर प्राफ्ट चाहते हैं तो दोनों वो यह दिवे ने जोड़ा हैं अपर तो क्या प्राफ्ट होगा मुझे? यहां से देखिए यह वाले पार्ट से देखिए क्या मिलेगा? X delta upon delta x square और दूसरे से क्या मिलेगा? यहां से y delta upon delta y square और यहां से भी x के लिए हैं और यहां से भी किसके लिए y के लिए लेकिन इससे हमारे दॉमल जांदर की तम से वो जुड़ नहीं पा रही और जुड़ने पर हमें जो 2xy जो टम्स मिलने जाही थी वो भी हमें प्राप्त नहीं हो रही है एक बात और हमें x square की टम से यह और यहांपर y square की टम से यह वो भी हमें प्राप्त नहीं हो रही है आपर ठीक है तो उनके लिए हमें क्या करना चाहिए कि समीकरण 1 को समीकरण a है उसको तो किसे multiply करना पड़ेगा x से और जो B वाला part उसको किसे multiply करना पड़ेगा Y से तब जाके हमें ये result मिलेगा यहाँ पर तो यही काम हमने किया कि पहली वाले को X से multiply किया और दूसरी वाले को किसे multiply किया Y से तो कीजिए और जोड़िए तो पहली वाले को जब हमने multiply किया तो हमारे पास आ गया X square डेल 2 F upon डेल X square और क्या मिला और हमें मिला X Y डेल 2 F upon डेल X डेल Y और क्या मिलेगा बराबर में आगे जाके हमें मिला यहाँ पर N-1 और प्राप्ट हो गया X डेल F upon डेल X यह को यहां से हो गया लिए हमने एक गड़बड करती हमें इसको जोड़ना था तो दूसरी टम्स को भी इसके साथ साथी जोड़ लो ताकि हमें एक लाइं और ने लिखने पड़े तो यहां से दूसरे वाले को किसे multiply करें Y से तो Y से करेंगे तो यहां क्या मिलेगा X Y del 2 F upon del X del Y प्लस Y स्कुायर del 2 F upon del Y स्क्वायर उक्वल दू अब देखिए पहली वाले को किसे multiply किया था X से तो और ने लिख दिया X del F upon del X दूसरे वाले को किसे multiply किया था Y से तो लिख दिया Y del F upon del Y हो गया सभी को हमने आप क्या कर लिया और दोनों को जोड दिया आप आप देखें आगे तो यहां से हमारे पाथ क्या होगा दोनों को जोडने के बाद हमें जो रजल प्राफ्ट होगा वो होगा हमारा X square Del 2F upon Del X square Plus यह देखो दोनों terms के हैं सेम हैं अपर तो इनको जोड़ लेकर के अपराब तो अपर 2XY Del 2F upon Del X Del Y Plus Y square Del 2F upon Del Y square और यहां से देखिए इसमें से भी N-1 common आ रहा है और यहां से भी N-1 common आ रहा है तो N-1 दोनों में से common ले लिए और क्या लिखा X Del F upon Del X Plus Y Del F upon Del Y यह हमें रजल्ट फ्राब्त हो गया है आपर ठीक है क्या मिला में आपर की N-1 X गुणा Del F upon Del X Plus Y Del F upon Del Y अब ऐसा कहीन कहीन रजल्ट आपने पहले भी देखा है आप एब इसको थोड़ा पीछे जो आपने लिखा है उसमें एक बाद चेक कीजिए कि कहीन रही है आपने ऐसा रजल्ट लिखा है और इसकी कुछ रह कुछ वैल्यू होती है तो वो हमारी जो समिकर नमर हमने दो लिखी थी यानि आईलर का जो स्टिट्मेंट था उसके basis पे इसकी value कितनी होगी n f होगी तो क्या लिख सकते हैं इसको n-1 गुणा n और .f f हमारा ये था rearrange करो तो n गुणा n-1 गुणा f और यह हमें चाहिए था है आपर 30 रजल्ट के रूप में तो जो हमें चाहिए था वो हमें आपर प्राप होया तो इस तरीके से तीन और रजल्ट हमें यहां पर प्राप्त होगे तो यह आपका कौन से हो गया पार्ट सी तो हमने देखा कि ILR की statement की basis पे हम जो second order के जो अंसीर पुलन गुणानक है वो समधात फरल्लकर जो यह थी हो तो उनकी लिए एक तीन प्रकार की basis जो रजल्ट है उनकी भी प्राप्ती कर सकते हैं यहां पर ठीक है तो इस तरीके से जब हमें कहीं पर यह प्रूव करने के लिए यह ऐसे statement यह आजाते हैं तो हम पहले एक सामान्य statement यूजमें लेते हुई प्रिमें हैं उसको लिखेंगे और उसका फिर हम इस तरीके से एक्सके साथ या उनके साथ जो भी हमें इस तरीके का रजल्ट चाहिए कि तरीक तरीके से उसको राभा को प्राप्त करेंगे आपकों तो कि हमारे और चार पर इसको समझते है ऑपर कि कि इस तरीके से मिसको समय कर आपर कि क्या हम आपर आयला का युदी को गिर पर समय आपर तो सबसे पहले तो यह देगें आपको कि जो रजल्ट वो आईलर जैसा ही रखा है क्योंकि आईलर का जो रजल्ट था उसमें भी कुल-कुल ऐसा ही था कि X डली अपून डल X प्लस Y डली अपून डल Y यह हमारे वहां पर इस्टेटमेंट पर हुआ करता था तो कहीं नगें यह वही रजल्ट यूज में लिया गया आपकर लेकिन फिल्में हम इसके बार देखें कि हमारे पाद यू नाम अग फंक्शन है वह क्या है यह नहीं है लेकिन यू को तो कैसे डिपाइन कर रखता है कि यू बराबर है करें बराबर है यू इसको सां मख़ा इनवर्स है आपूल निवाइ अंग आपक होने इसको अगात लीटेश्चिश् caval लेता हूं इसको मझाले मने आर्लेका हम लिया थी दो क्या है नहीं टर। सब्सक्राइब यहां सब्सक्राइब और यहां इसको कैसे लिख सकते हैं इस तरीके से लिख सकते हैं और यह पास क्या जाएगा कि साइन वी इक्वार एंड के टमस में लिख सकते हैं यहां पर आप आप न देखा कि यदी मैं स्कूष्टी पाउर एंड की टम्स में लिखू तो एक भी वैल्ली आंपर बहार नहीं है क्योंकि निकल ही नहीं आपर ऐसा कुछ यहां पर जो की तंसिया आपको ओल्रेटी देशों के अंतर करती गई है तो इस वजे मैं इसको के लिखा है एक्स की पावर नोट लिखा है ताकि हमारा जो रूपका जो कि हम मानते हुए आए कि समगार को इस तेन की से लिखा जाता है है तो दोनों जो रूप है आपकर उस तरिकित हो गें हैं यहां से आपके आप ह Swam साइन भी जीरो घात का संगाथ तो यहां पर तो क्या देगा साइन वी क्योंकि आप इतनी घात का है वो लिखते थे अब यहां पर हमको क्या मिल गया क्योंकि यह भी तो वही है कि जहां इसको मानते थे कि आंण यहां से देगे इसको क्या ना देगर भ्छाट्स के छिलाएं अब कि तरहां द्रहकों कुछ द म्युद्ण फोर्व करें डेलेगे एक ना यहांप क्यों टैन देगर ग्र reading तो यहां पर यहां पर जीनो गार्ट का समगार फलने तो लिखेंगे कैसे आई लब बे में की कथन उन्सा तब आगे वड़े यहां पर क्या ज्याए का यहां पर क्या ज्याए कर देल वाई यहां पर भी जितनी है जीरों ने के लिख्टिया है आप देखिए आगे कि एक्स मैंने किया साइब यह दूसरा चाहिए कि इसका आफ प्रोइस कर सकते तो हमें जोर्ण थे गोले को यह एक्स में लिए लिए अब आगे यहां बड़े यहां पर यहां पर हमें क्या अब यहां यह पर यह देल वाई हो गया है और आगे बढ़ते हैं यहां पर तो हमें यहां से क्या प्राफ होगा इक्वल टू जीरो कि इदर देखा जाए तो एकस टैन डव्लू का 10W का क्या हो 10X का कितना होता है 10 böl 3 215 सेग इस्वाइश factor & till फ्लस वाइ सैट इस्वाय डाई डोर्ट डेट डाय लिए ठीज है यह अगर यहँ से रचने कि अधूं को जोड़य दें को चैकर ऑफनand दाना है एक हमें से बाते हैं यांक हो गया तो नेक्स है मैंने लिखा यहां पर कि तो दोनों वैरीदी में हुआ से जो डूँत हूं यहां से क्या को मना जाएगा एक तो एक तो मुझे क्या मुझा भूंल जाएगा यहांसे की X common मिल जाएगा ठीक है और क्या common मिलेगा और देखिज़ हमें क्या करना हैं इन दोनों sum-eakad को एक को तता दो क्या करना है एड करने हैं लेकिन अपर यहां पर यही चीज माना रहे है कि दोनों में क्या रहा है इस प्रकार से कहां किया जो हमारा दूसरा पार था उसमें भी इसी प्रकार से किया और इदर को भी किसको common ले लिया जो सेक स्कॉयर जो हमारा common आ रहाता उसको भी इमने यहां से common ले लिया तो next कि आ जाएगा हमारा यहां से आ जाएगा सेक स्कॉयर W X डेल W upon डेल X and Y डेल W upon डेल Y equal to zero अब यहां से आप देखो थोड़ा सा तो अमरे पास एक result निकल कर आ रहा है कि यह दौनों का जो पूरनफल है कि को सब्सक्राइब कि इस रज़ल्ट को पूरनफल कितना रहा है जीरो आ रहा है यह अपर इस है इस रजल्ट का मल्टिप्लिकेशन वो कितना रहा है जीरो तो क् यह वाला जिरो होगा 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 यह वाल यहां पर हमारे पास एक constant value trapped होगी जो कि हमारे इस result को क्या करती है cancel करती है तो इस वज़े से हमके हमाद है कि cos v की value 0 हो नहींगी तो किसकी हो रही है इसकी क्योंकि यह differentiation है तो हो सकता है यहां पर इनका जो value answer को क्या मिली यहां से देल पास आ गया मगया य जिजहें यह सॉम्मिकर नमबर 1 इसी प्रकार की से मिलेगा यहां से मिलेगा lux· by del w Е app XL y 0 डैल w wild wh Dé y झोलIDE 0 तो हमें हमारे दो бесп स्वीर तो दो दो नम्ब्र दोनों को मैंने एड तटा जोड़ा है हूं रिखा है इक प्रक्षा लिए को जोड़ने पर दिखा एक सांथ ले लूँ तो कि दैञ दिर्टी अगण एक यहां पर प्लस देल डवलू आईगनफ की बार क्योंकि वाइप की तम से ने एक बार तो डैली हपून डैल वाई और बिरावर में 0 प्लस 0 इक्वल्टू जीरो, तो यहां से हमारे पास क्या गए, एक गजल्ड यहां मिल गया, एक गजल्ड यहां मिल गया, तो हम जानते हैं कि यदि इस समीकण को मैं X के साफिक अवकलन कर दू इसका, तो क्या मिलेगा मुझे, इसी प्रकार से दी दूसरा महीं को यहां पर, कि इसके लिए, यहां पर आपको प्रक हो रहे हैं कि यह वाला था वो तो यहां आ जाएगा, और यह वाला था वो यहां आजाएगा, तो यहां आजाएगा, तो ऐसा करने पर हमें क्या प्रकार होगा, X डेल योपों डेल एक्स प्लस Y डेल योपों डेल य इक्वल टू क्या था जीरो, और यह यहां पर दर्शाना था इस फॉंक्शन के लिए, तो यह उन्हें के लिए दिया हैं, इस तरीके से हमारा जो पोशन होगा, वो कम्प्लीट होगा यहां पर, ठीक है, अब देखते हैं, एक नेक्स पोशन की हो, तो एक बार हम यहां तर इसको नोट कीजिए, फिर चलते हैं, नेक्स पोशन की, अब देखें, नेक्स पोशन, यहां का, एक्जाम्पल नमर पोड़ता है, एक्जाम् Valor 5, एक्जाम्पल नमर 5 को देखें, एक्जाम्पल नमर 5 में हमारा क्या होगा है, आँ फोगई होगा, एक्जाम्पल नमर 5, हमारा उसमें लिखा है, यू पराबर, X Y Y upon X plus sin Y upon X ठीक है इस तरीके से आपको दे रखता है Then prove that Then prove that आगे आपको prove करना है कि X square del 2U upon del X square and 2XY del 2U upon del X del Y del Y plus Y square del 2U upon del Y square बराबर 0 यह आपको prove करना है ठीक है Qution आपके सामने है बिल्कुल अब यहाँ पर जो result आपके सामने लिखाया है यही चीज़ आपको prove करना है आपको करोगे कैसे यह आपको समझना है तो हमारे पास हमें दिया गया है कि यू एक function है जो कि एक तो पाइ फंक्शन है जिसमें एक है साइं function पाइ फंक्शन को देना जा तो पाइ फंक्शन के बाहर के लगा हुआ है इसका मतलब कह सकते हैं कि वह हमारा है वो एक घाछ का समगार तो मैं इसको लिखा हूं के सब्सक्रास करते हैं शोंग को संथ्क्रास के वहां थे सब्सक्राइख क subscribe आसे हो कि वहाम वोकुछ चीन कीजी तो भी हमारा क्या है एक हात का समगात करें नहीं फिसी दिश्ञार करें है आप इसको लिखेंगे कैसे इंगा या तक यह मारा होगा इस तरीके से की एक्स बैल वी अपॉन डेल एक्स प्लस वाई डेल विपाउन डेल ओी एक्वलडी टू क्या देगा और वी एकुछ वे वैंड लिखते हैं कि इसी प्रकार से दूसरे वाड़े रज़ेट के लिए तथा डवलू जीरो गात का डवलू जीरो गात का समगात पलन है डवलू जीरो गात का समगात पलन है तो इस कंडिशन के लिए भी आपको क्या मिले रहे यहां पर कि जब डवलू जीरो गात का समगात पलन है तो क्या लिपाएंगे तो हमारे पास होगा खिए देल डेल डिर्व आपन डेल एक्स प्लस बाइ डेल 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 य एक्वल टू जी हो लिख दिया, एक यहां से मिल गया और एक यहां से मिल गया ठीक है, अब दौनों का कंभाइन करके हमें कनवर्ट करना है तो यूप की फॉम में इसको करना है तो दौनों को कमेंट करने के लिए जोड़ दिया है तो मैंने लिकाँ समीकन एक प्लस तो समीकन एक प् को दो पूर जोड़ो अभो अब जोड़े तो स्पॉमन लेगे हैं यहां से दोन mojeं की航ुम 치GS कंठ हमारी पास आगए डेलेज़़ डेलेगिल्व खुलस एंट डेल डेले डेल्व खुलस फोलसब राखुल सको ऐघू गठेल def anche and डेल डगल्व पॉन y आएक नहें łगकर dell v upon dell y and dell w upon dell y ईक वर तू क्या जाएगा एक तरफ तो आ रहा है वी और इक तरफ क्या रहा है जी रो so जी रो सकर अहां पर अब यहां से इसकी वेलिता हम जानते हो जानते हो कि dell y upon dell x plus dell la upon dell x कमान यहां से आपके लिक सकते हो क्योंकि हम जाते हैं कि U बरावर यहां आप क्या लिख सकते हैं वो इस तरी है जो कि U बरावर V प्लस W बान करें तो हमारे पास क्या रहा है अगर U बरावर क्या हो गया V प्लस W हो गया तो जब मैं U का with respect to X partial differentiation करूँगा तो यहां मुझे मिलेगा del U upon del X equal to del U upon del X प्लस del W upon del X तो यहां पर इसको कैसे लिख सकता हूँ न सीधा कि X del U upon del X इसको कैसे लिख सकता हूँ Y del U upon del Y इकोल भी मिलिख सकता हूँ B तो यह हो जाएगा मेरा 3 नमबर यहां इस तरीके से मैंने इसको नोट कर लिया कि X del U upon del X प्लस Y del U upon del Y बराबर B जो कि किसके दौर इंडिकेट होगा समीकर नमबर 3 के दौर है अपर अब हमारा जो कोशन था वो लगबग लगबग आदा हो चुका है क्योंकि अब हम जानते हैं कि यह हमारा जो आयला की जो प्रिमेर उसका स्टेट्मेंट हमें प्राफ्त हो गया है अपर अब इसका तो हमने एक रज़र्ट ऐसे पहले भी प्रूब कर चुके हैं कि जब हमने उसके डेरिवेशन पढ़ेते आयला की तो उने से इस तीसा नमबर के डेरिवेशन था ही बस बात में जो जीरो आ रहा है हो हम देख लेंगे किस तरीके से क्या हो रहा है आप ठीक है तो हमने क्या किया सबसे पहले समिकन 3 का X के साफ प्रशवत ग्लं किया तो उससे में यह प्राफ्त होगा प्र जोड़ देंगे पूरा प्र प्राफ्त हो जाएगा तो मैं यह लाइन यहां पर लिखता हूं नेक्स थे तो समीकर्ण तीन का मैंने लिखा यहां पर समीकर्ण तीन का समीकर्ण तीन का समीकर्ण तीन का ने क्या किया एक्स के साफिक्ष अंपलन किया एक्स के साफिक्ष अउपलन सभी कंटीन का x के साफिक शब्लन करने पर तो x के साफिक शब्लन करें यहां आ जाएगा x del 2u upon del x square plus del u upon del x क्योंकि x का जब किया तो 1 हो गया और जब हमने x को छोड़ कर इसका गया तो del 2u upon del x square हो गया आगे बढ़ो y जहां से क्या मिलेगा del 2u upon del x del y और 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 आगे बढ़ो तो कि मुझे मिलेगा del 2u upon del x मुझे यहां पर प्राप्त हो गया यहां पर ठीक है तो हमें इसको क्या करना होगा इस समीकरण को अभी भी x से multiply और करना होगा ताकि हमें पूरे बजल्ट की प्राप्ति हो जाए इस समीकरण को एक से गुणा करने पर तो नेक्स लाइन हम लिखते हैं समीकरण को एक से गुणा करने पर तो आगे देखिए mogą एक हड बजल्ट होगा आकी देख़न्ट को मुझे को एक से गुणा करने पर तो एक से बुणा करींगे तो यहां कितना प्लाइसे स्वाइब प्लस यहां से क्या मिलेगा स्टे विक्स एक्स फिर आ गैप्स वाइगा यहां से आ जाएगा डेल्स डेल एक्स ड्राइब वाई और और आके बढ़ें यहां से क्या मिलेगा बराबर एक्स डेल भी अब और क्या जाएगा ठीक है इस तरीके से इसको लिए आपर यह हो जाएगा हमारा समीकन नमबर 4 यह और यह आपर तो इस समीकन का पुने वाइट के साफ़े शब्लन करें यह आपर ठीक है इने कू पूरवपरियनाम का पूरवपरियनाम का वाइट के साफे क्शिए आँचिक आफ्लन करने पर आँचिक आफ्लन करने पर पूर्व परिणाम कि यह यह साप्ष थो यह चीच मैं नििखा हैं आप सामिकर 3 का सामिकर 3 का हमках पूर्व परिणाम साप है यहां तक और आगे इसको बढ़ाओं तो मुझे क्या मिलेगा यहां तक और आगे इसको बढ़ाओं तो यहां तो मैंने यहां पर लिखा समीकर्ण को य से गुणा करने पर तो हमने इसको किसे गुणा कर दिया य से अब य से गुणा करें तो हमारे पास आजाएगा एकस वाई डेल तुई अपों डेल एकस डेल वाई प्लस वाई स्क्वायर डेल यू अपों डेल वाई स्क्वायर प्लस वाई डेल यू अपों डेल वाई इक्वल टू वाई डेल वी अपों डेल वाई इस तरीके से उसको cela मुझे पराप्त हो गया तो आगे लिखते हैं स्मिकल्न कार यूज पांस colony पर दॉडने प्र सोंभी चार हबांस को जोडने पर थो चार फर पांस को मंझे पराप्त होग है X-square del 2U upon del X-square यहां से देखें यह वाली टम्स हमारे X-Y यहां पर भी है और उपर भी है तो दोनों मिलकर कितने हो जाएंगे 2X-Y तो 2X-Y del 2U upon del X del Y फिर Y-square वाली टम्स और मिल रही है तो यहां पर और लिख देखें Y-square del 2U upon del Y-square अब सारे हमारे पास जो जित्ते 40 के जो आंसी का पुलन गुणांग थे वो तो अमनी लिख दी अब आज़ो फर्स्ट पर तो फर्स्ट में क्या बचा एक तो यहां से बचा इसको नोट कर लिया X-del U upon del X और क्या बचा यहां से क्या बचा वाई यहां से बचा है तो उनों का मैंने यहां पर एक साथ लिख लिए और यहां से मैं इसको देखो तो इसका परणाम हम जानते क्या होता है वी होता है यहां से इसका परणाम भी समीकर्ण एक की साथा से कितना होता है वी ही होता है तो मैं लिखता है यहां पर समीनल एक वहर थीमसे से मान रखने पर मान रखने पर समीखण एक वद तीन से क्या रख रहे हैं मान रख रहे हैं आपर तो समीखण एक वद तीन से दियां अबर मान रखू तो क्या मिलेगा मुझे यहां पर कि यहां से भी मिलेगा यहां से भी मिलेगा यहां पर क्राफ्त होगा टो इस तरीके से यह हमारे पास कोई भी वी समझ्या हुई तो हम इस तरीके से उसको सोल करके अपना परिणाम प्राप्त कर सकते हैं तो सिंपल कोशन है समझने में कोई दिक्कत नहीं आई होगी आपको फिर भी अदिया दिया आपको कोई दिक्कत दो दिया तो हम मुझे कमेंट्स में इस सीज़ को बता सकते हो ठीक है नोट कीजिए प्राप्त कर सकते हैं हाँ नेक्स पॉशन लेते हैं उसको लेते हैं सब्सक्राइब कर देए हुआ है कि पोर अगे इस अच्च कॉशन नमबर घृब रोर यह काए आपका सिक्स तो हम इस को नोटेमिक समझ लेते हैं अपनेदिध लेते हैं साइन इंवर्स एक्स स्क्वाइर प्लस वाइब स्क्वाइर अपोन एक्स स्क्वाइर तो सिद्धिक कीजिए यह कोशन है आपका कि साइन इंवर्स साइन इंवर्स एक्स स्क्वाइर प्लस वाइब स्क्वाइर अपोन एक्स प्लस वाइ तो सिद्धिक कीजिए कि स्क्वाइर को सब्सक्राइब यहां भी देता हूं ने है कि घ्लीव फोन डैलल स्पलों उर्प्लस देल गफॉंड वाइए कोल टू अनु और दूसरा है फॉन हॉन हो ऑलता है उव प्ठाइब साइन प्लस एक्स की पार समयाु इंवर्स गोटे 4 divided by x की पावर गोटे 5 प्लस y की पावर गोटे 5 तो सिद्ध कीजिए तो सिद्ध कीजिए खी x del u upon del x plus y del u upon del y equal to 1 upon 20 tan u यह हमारा सब्सक्राइब कोशन इसी प्रकार से कोशन नवरा प्का 6 6 वाल मिकर रख्काई की u equal to sin inverse x plus y upon square root of x and square root of y और यहां पर आपको सिद्ध करना है तो सिद्ध कीजिए तो सिद्ध कीजिए सिद्ध कीजिए क्या x del u upon del x plus y del u upon del y equal to 1 upon 2 tan u ठीक है इस तरीके से इस तरीके से आपके क्या है यह तो अब एक कोशन करते हैं बांकी को फिर इसी तरीके से समझेंगे वहाँ पर कि हमारा कोशन को यदि तरीका आपका सभी में यह हो गाए आपकर अब यहां पर सिंपल मैंने आपको जब एक्सराइज को स्टार्ट की तो उस समय में जो होमोजीनियस जो फंक्शन्स होते हैं उनके बारे में चर्चा की यहां पर कि हमारे जो हमोजीनियस फंक्शन्स हैं उनमें यदि अंदर ऐसे कि हृ dor दिखार से हरट नहीं जाना था तक इसके बारे में सकता है कि अहीं है यहां पर सबस्क्राइज को समस्थ्य कनते क्योंकि आपकि कि आपने यह को है आइं ए हैं तो आपको से बाक्त ही को जाएंगे एंगे डि सिक नमर से भाले में सबसे पहले हमारा काम सब्सक्राइब तो हम सबसे पहले काम भी यहीं करें यहां से साइन को अटाएने आपर तो लिखा समीकर्ण को सोरी कोशन नमबर इसमें चुंकि यू बराबर हमें दे रखता है साइन इन्वर्स एक्स प्लस वाई डिवाइड़ बाइ रूट एक्स प्लस रूट वाई हमारा काम क्या होगा कि हमें जो फंक्षन है उसको साइन इन्वर्स से मुक्त करना है आपर तो आप जानते हो कि उसके लिए क्या प्रोसेस होती है कि यदि मैं साइन इन्वर्स को इदर ले जाओ तो गिल्बुल्ट फ्री हो जाएगे लिख सकता हूं और इसको कैसे लिख सकता हूं य और य और यह वाई पॉन एक्स और नीचे से आपने क्या लिए था इसकी पावर एकटे तो तो यहां के बचेगा वन लेकिन वाई को यहां देखा के अंदर जो में फंक्षन बचा हमारे पात उसका प्रतेव पद कैसा है वाई एकोन एक्स वाई एकोन एक्स पॉंग का है यहां पर इसको यह आगे सब्सक्राइब करूं तो मुझे क्या प्रावत होगा कि साइं यू के बारे में मैं कि में जान करें दूं तो मैं लिख सकता है इसके बारे में यह कह सकता हूं यहां से और जब इसके बारे में यह कह सकता हूं तो मैं आइलग करें स्टेटमेंट है वह भी में ले सकता हूं यह तो नेक्स काम अपनी यह इसका है इसको मैंने एक समीकर्ड मान ली और के लिखा समीकर्ड एक यहां पर लिखा समीकर एक समघात फलन है समघात फलन है अते आईलर प्रमे से अते आईलर प्रमे से तो आईलर प्रमे से क्या लिक पाएंगे कि साइन यू के बारे में लिख सकता हूं कि एकस डैल अपॉन डैल एकस साइन यू पिर लिखता हूं Y, डेल अपॉन डेल Y, और यहां लिखता हूं Sine U, और बराबर किता लिखता हूं 1 बटा 2 Sine U, क्योंकि हमने Sine U के बारे में बताया था कि Sine U is the homogeneous function of power half, कि Sine U हमारा समघात को लेन है आदिकात का, तो Sine U के बारे में हमने क्या लिख दिया है, जो N F लिखते थे, कि हमने क्या लगा दिया है, यहां पर समीकरण एक में समघात वाला जो हमारा रजल्ट है, वह हमने आपर एपलाई किया, अब देखते हैं आगे, तो आगे हमारा क्या होगा है, यहां से, यहां तक हमने क्या लेली समघात, जो हमारा पलंता उसकी डेपरिशन लेली, उसको लिख दिया है, अब आगे हम इसको सॉल्ट करेंगे, यहां क्योंकि हमें तो क्या चाहिए, जो रजल्ट हमें प्रूव करना है, वो चाहिए, तो इसका एक पार्ट यहां आप देखो, तो उसमें sin you, x पर आए पांथ ही में तो हमारा Integrate Design हो रहा है, वो कंप्लीट ऐख हम एकपर्लिट hi how यहां पर हम प्रूव करना है, उसमें यहां क्रूव करना है, उसमें से sign you को यह यहीं क्या शाणियू होगी, तो मुझे isik अलगा है, तो मुझे इनने जब सैंगे यू का उकलंड किया तो एक्स साइन पर कितना हो जाता है पोस-ई और हमें क्या प्राफ्त हो गया डेल-फोल्ट इस पॉणगे, आगे बड़े यहां पर यहां पर प्राफ्त हो गया ओए यह पर नियुट यहां पर दोट ऐनल यह की मिला चिए यू क्या क्य खाहिए आपन अपने इसको लिखा एक्स बेल अपॉण ये उसको किसे रिवाइड कर दिया तो यह होगया साइड एड़ और सआइड ऐं जो कितना होता है तो के लिख दिया वन अपॉन जैन यीव और यहीं आपको यहाँ पर प्रूव करना था कि x del u upon del x plus y del u upon del y equal to कितना होता है 1 upon 2 10u यहीं आपको यहाँ पर दर्सान आता तो इस तरीके से हमारे पास कोई question होगा जहाँ पर हमें इस तरीके के दिर जल्ट यहाँ प्रूव करने होंगे सब्सक्राइब करें तो हम वह से साइन इंवर्स हो चाहिए को वह से अटाएंगे और अटाने के बाद पिर हम उसको solve करेंगे तो एक बार आप इसको सब्सक्राइब करने का प्रियास करें उनको भी घर से करने का प्रियास करें उनको अ कि और बादि की को शेंसे इनके पास बूप नहीं है मैं उनको एक जो आपके एकसराइज उसका वीडियो अलग से बनावें आप ताकि उसमें जो सारे आपकी एकसराइज की जो कोश्चन से वह आपको मिलेंगे आपकर तो आप उस वीडियो को भी देखना और जो अनसोल करना जितने आप उसको जरूर करने का प्रियास करना ताकि यह आपकी जो अप्रियास करने के लिए तो अब चलतें नेक्स्ट कोशन की ओड़ा ह no अब चलतें नेक्स्ट कोशन की ओड़ा एक है अब बढ़ते हैं आप आपको अब एक कोशन है आपका कोशन नमबर है 9 9 में आपको इस टेक्नोमेट्रिक फंक्शन की जगे आपको लोगलमेट्रिक फंक्शन दिया गए आपका दिया गए है रहा है तो सिद्ध कीजिए तो सिद्ध कीजिए की एक सब्सक्राइब लोग के अंदर से इसकी जांच नहीं कर सकते कि हमारा पलने वो समगार है नहीं तो किसी लोग यहां से घते कर सकते हो और द कि Κ cave खाएंग सब्सक्राइब जमांते हों कि लोग ऊथेंट से रेंड में या राइंड में जब जाता है तो चैकर होite की पावर यहां से जब लोग इदार जायएगा तो क्या बंजायगा एक पावर एक प्लस य बावर चाहर एंड डिवाइरड वाइस फ्लस वाय कि यहां से मैं इसको लिखो तो जी की पावर इसको पॉर वाइस पोशे लेềक्राइब कि हमारे जो function है उसके अंदर की प्रतिक जो step वो य अपॉन x पौंग किये और यहां कितना जाएगा य अपॉन x की पावर 4 and divided by y upon x की पावर 0 and y upon x की पावर 1 ठीक है कि इस तरीके से मैंने इसको लिख दिया है ठीक है नीचे से मैंने किसको पॉमन लिए लिए था एक्स को पॉमन लिए था तब जाके ऐसा बना रहा है इसको solve करूं मैं आपकर तो मुझे प्राफ्ट होगा एक्स की पावर 3 और मैंने इस अंदर के पूरे function को क्या नाम दे दिया capital F नाम दे दिया मैं ऐसा इसलिए लिख रहा हूं है तो यूसको अंदर के लिए था था कि तीपावर यू अलगाता है इस माथ का अगर यही तीन घाग का संगाथ भलन है तो कैसे लिख सकते हैं से खेंगे एक्स डेल इनका वहते हैं एक्स देल अपॉन सा था प्लस वाई देल अपॉन साथा इस पावर में एकॉल ट्या जाएं करए पर तो मुझे कितना प्राप्त होगा एक्स डैल यू अपॉन इसमें से भी जब एकी पावर यू का मैं यू के रेस्पेक्ट में गुरू पहले तो एकी पावर यू मुझे मिलेगा लेकिन यू इसका हो जाएगा एकी पावर यू और यू का दूआ है किया तो डैल यू का सब्सक्राइब करते हैं यह जानते हैं कि जब हमारा जो फलन है उसके साथ यह एक्सपोनिंशल टिक्नोमेट्रिक फलन या अनौधर कोई फंक्शन हो तो वहां पर हम उसकी जांच नहीं कर सकते हो मुझे में तो इसके लिए हमने जो लोगमेटिक हमारा फंक्शन ता उसको हटाया उसके बाद इसकी जांच की तो यह कितना मिला आपको तीन घात का समगात फलन मिला और उसके वेसिस पर हमने आयलक के स्टेट्मेंट लगाया और हमारा रजट कंप्लीट हो गया ठीक है नोट कीजिए फिर चलते हैं एक नेस्ट कोशन की और है कि अब तक हमने जीतने भी कोशन की हैं वह हमने सब फस्ट ओडर की एं जो अंसोल्ड कोशन हमने जितने भी किये हैं वह सब हमने प्रत्म कोटी के आंसी को लग बुणांक वाली की है अब हमारे जो आगे के जो कोशन होंगी वो सब जित्विया पोटी के आंसी ऑकलंग बुणांग वाली होंगे यांपर जितने बीजो नेक्स्ट कोशन से हुनको हम करें गया तो अगला प्रेस्ट लिखता हूं यांपर नेक्स्ट कोशन है 12 कोशन नमबर 12 है इस तरीके का यू बरावर साइन इंवर्स इस तरीके का हमारा कोशन है ठीक है हमें इसको सोलू करना है तो इसके लिए हमें प्रूव क्या करने हैं हिल वेल हिलता हूं आपर मुझी प्रूव करने है इस तरीके का हमारा क्या है यह कोशन है यह हमें प्रूव करने हैं यह तो हजात पंद्रह में आएगा कोशन है इन राधास्तान एमुद्श्टी एग्जामणेशन यहां से हमें क्या करना है कोशन को सोल करने का तरीका हम जानते हैं उपकिस तरीके से सोल करेंगे इसको तो उसके लिए हमें आपर चाहिए सेंड ओर के यह पार्शिल डिफ्रेंशेल्सेशन हमें करना होगा वह हमें आपर प्राप्ट करना है तो सबसे पहले हमारे जो साइप में अपर करने हैं यहां से भी मैुस्वर्टा हूँ तो मुझे मिलेगा साइझ यू बराबर मिलेगा x मैने उपर से कॉमल ले लिया रूट x नीचे से कॉमल ले लिया और यहां बचा y upon x की power 0 and y upon x की power 1 and divided by यहां पर क्या जएगा y upon x की power 0 plus y upon x की power 1 बटा 2 यह मुझे यहां पर प्राप्त हो जाएगा इसको यदि मैं आगे सोल करूं तो मुझे मिलेगा एक्स की पावर एक बटा दो और यहां आ जाएगा साइंड यू यहां के लिखे लिखे कैपिटल एफ वाई यह फोन है इसको ले लिखे मैंने समीकन नमबर एक कि समीकन एक मेरा जो साइंड यू है वो एक बटे दो या तो मैं एक बटे दो घाथ का समगात फलन है तो इसको मैं यहां लिख लेता हूं हो समagogue एक bei 2 फ्लय का समगाद पलन है ह即ह हमारा समिकर एक एक बाटे तो उपलच का समगाद पलन है अगर यह ऐसmomWow फो में इसके लिए हमारे पास संगाद है तो कैसे लिखूँगे इसके हैं तो कैसे लिखुंगा, इसको मैं लिखुंगा, x, del upon del x sin u प्लस Y डेल अपॉन डेल Y साइन यू इक्वल टू एक बटे दो साइन इस तरीके से साइन यू को आप डिफ्रेंशेट करो तो क्या जाएगा X साइन का हो जाएगा पॉस यू और मुझे मिलेगा डेल यू अपॉन डेल X एक डेल यू अपॉन डेल X प्लस Y डेल यू अपॉन डेल Y और कोस यू से मैं इसको डिवाइड के था इस विज़स कितना आगे एक बटा दो 10 यू मुझे मिलाता है यहां पर तो यह हो गया मेरा दो नमबर यानि आलर का कि यूंसे की इसे को किंए करें या नहीं पर करें सब्सक्राइब तोची आजी लिखते हैं मैं हिए अध्य सब्ची करें इसी सब्सक्राइब दिवोराद कि अलिन करता यहां सते यहां से आश्यान मैं तोड़ा समझी एक्स को छोड़कर यह आप दूसरे वाले को करोगे तो क्या जाएगा तो कितना जाएगा तो हमें प्राफ्ट होगा यह हमें यह आपर प्राफ्ट होगा और बराबर में एक बटा दो तरह हो जाता जहीं को चरिका जाएर। üst प्राफ्ट होगा लेकिन यह भी चाहेँं प्राफ्ट से स्कुए और यह सब्सक्राइब बित्स ओपका इसके साथ प्राफ्ट ऑक्न और यह लाका डेल में दक्राप्ट को मुचरटCTV hen सबस्क्राइब लिखा या कि पूरी पंग्ती को या किसे मैं टिप्लाइब किया आप करें इस पुने में आपर एक तम्स मिल गई यहां पर हमें य की रेस्ट में पर जिद्यकोटी का चाहिए तो हमें समीकन जो दो है उसका दुबार किसके लिए करना पड़ेगा य लिए तो मैं नहीं लिखा पुने समीकर्ण दो का वाई के सापिश आंची का उकलन करने पर तो पुने समीकर्ण दो का वाई के सापिश दिमान से अफिम करूं तो मुझे प्राफ्ट होगा एकस डेल डेल एकस डेल वाई के सापिश करें इस वज़े से तो एकस यहां पर कॉंस्टेंट रहेगा उसको छोड़ दिया और दूत्रे वाले किया प्लस वाई को अब देखिए अब वाई का जित्ती है जो सेकिंड ओर का जो पार्शल डिफ्रेंशल ओपरेटर वो तो प्राफ्ट हो गया लेकिन वाई स्कॉयर नहीं मिला तो हमें सो किसे मल्टिप्लाइग करना पड़ेगा वाई स्कॉयर से तो मैंने यहां इसको वाई से यह आ गया हमारा नेक्स्ट इक्विशन तो दो के बाद यह हो गया तीन नमबर और यह हो गया चान नमबर आप हमें समीकरण तीन और चान को जोड़ना पड़ेगा तो क्या कियां समीकरण दो प्लस ती कि समीकरण दो वर तीन को जोड़ दीजिए तो जोड़ दी हमने आप तो समीकरण दो वर तीन को जोड़ा तो हमें देखो यहां से क्या मिलेगा एक्स पहली वाले श्ट क्या मिलें एक्स तो एक्स स्कॉयर डेल डेल एक्स स्कॉयर तो यहां से देखो एक्स व यहां पर यहां पर क्या जाएगा यहां तक हमारे पास जितने भी आंसे उपन गुणांगते वह हमने लिख लिए आप अब बसने प्रथम की तो प्रथम का यहां से तो बचा एक्स डैल यू अकॉन डैल एक्स इस वाले से क्या बचा वाई डैल यू अपॉन डैल वाई तो यह हमारे पास प्रथम के बचे हो गया लेट एंट साइड के सारा जो मैंटर साओ कम्प्लीट हो गया राइट एंट साइड पर आजाओ बराबर में लिखा एक बटे तो दोनों में से को मना सकता है ले लिया अब बंदर क्या बचा एस्स्कूर और इस टूपों डैल रिख स्कूर गया प्लस तुए क्या पहीं मिल्ट पर यह पास यह पास और मिलता है मुझे यहां पर जमैंस को ऐसे लिखता हूं तो ठीक अब हम क्या करेंगे यहां पर इसका मान रख देंगे जो अभी हमने यहां पर राइट है उसमें जो एक्स डेल योपन डेल एक्स प्लस वाइट यह पर जो एक्स पदा है क्योंकि इसके प्रण होने सब्सक्राइब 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 इसको बराबर वाली लिखेंगे यहां लिखने पर यहां लिखने पर इस चीज़ को सब्सक्राइब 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 इसको बराबर वाली लिखेंगे लिखेंगे आपर सब्सक्राइब और सब्सक्राइब गुणा के रूप में क्या गया गुणा के रूप में आगया हमारे पास वन अपॉन टू यू यह और आगया अब हमेरे जड़ी यह चाहिए आप इस अनेट पे पहले यह समझें कि कहीं पर भी देखो आपके पास 10 तता सैग जैसे पर नहीं है तो पहले इनको अटाओ तो क्य यह तो हमेरे पास कितना जाएगा वरन टू कोष क्यूब यह कोष्ट यहां से मिलेगा इसके साथ है और यह कोष अपने मल्टिक्लाई होई आए तो यहां से वह पास रजल्टा जाएगा माइनस का क्या है माइनस पर टू कोष स्कॉयल यू और बहार के बैठा है यहां पर बैठा है साइन यू और यह दो मिलकर के ओए दो दूनी चार तो फोर कोष क्यूब होगे यह नीचे वारा जी मेंटर हा वो तो हमारा कंप्लेट वेरिपाइग हो रहा है अब उपर हमें और बनाना ह तो यह जाते हैं यह होता है तो इसको साइन के बतर में लेना चाहो तो हुआ है है तो कोस्ट की में माइस सबसा है जैसा चैक्षा पहला पर साइन रहें और हमारा यह वह राट और सबस्क्राइब तो इस तरीके से हम को सोल करेंगे हमारे पास किसी भी प्रकार का कोई भी कोशन हो तो हम उसे समझा है यह जैसा हमें जाना चाहिए उस दिसा में चलते हो इसको हम प्रूव करेंगे आपर जो चीज कोशन में नहीं है जैसे हमें देखाता है आपकर हमारे पास सैं को और जो आपको चैहिए उनको पहले अलग से लिख लो और जो चीज नहीं है उसको बनाने की कोशिस करो तो यदि आपको कोशन सही होगा तो उस कंडिशन में हमें रजट्स बरतर पराप्त हो जाए कि नोट कर लीजिए आप इसको अब हमें इस कोश्चन को करते हुई है इससे पहले भी हमने इससे पहले के जो कोश्चन से उनके लिए आपके लिए वह बढ़ाया था हमने इससे पहले इससे पहले देखने लिए लेकिन जिनके पास बुक नहीं है उनको भी वीडियो के माध्यम से बिल जाएंगे वांतर तो आज के लिए इतना है पढ़ते हैं नेफ्ट वीडियो में एक नया टोपी आपके लिए लिए बीवाद के लिए शबाद। झाल झाल